दोस्तों, आप सभी का सपना है बिहार दरोगा बनने का, तो आपके लिए दोस्तों ऐसे वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आपको एक ही वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिलने वाला है। दरोगा कैसे बने, कैसे क्या तैयारी करें, न्यू सिलेबस क्या है। अब देखिएगा दोस्तों, तो पीटी मेंस एग्जाम में बहुत सारे एक्स्ट्रा टॉपिक ऐड हो गया है, तो न्यू सिलेबस क्या कुछ है, पीटी मेंस एग्जाम का pattern क्या कुछ है, कैसे मेरिट बनता है, सबसे मेन दोस्तों कि कितना क्वेश्चन आप सही बना लीजिएगा तो दरोगा बन जाइएगा। योग्यता, चयन प्रक्रिया, उम्र सीमा, मेडिकल, प्रमोशन, सैलरी, हाइट, वजन, यानी आपको दोस्तों दरोगा भर्ती संबंधित ए टू जेड जानकारी इसी एक वीडियो में मिलने वाला है। तो अगर आपका भी सपना है बिहार दरोगा का, तो आप सभी इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, फिर आपको ए टू जेड जानकारी मिल जाएगा। हो सकता है कि दोस्तों इसमें से आपको कुछ चीज़ें के बारे में पता हो और बहुत सारे चीज़ों के बारे में आपको नहीं पता होगा, तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप सभी डिटेल्स जानकारी देख लीजिए। दरोगा एग्जाम में दोस्तों सिलेक्शन की जो प्रक्रिया है ये तीन चरणों में कंप्लीट होता है। फॉर्म भरने के बाद सबसे पहले आपको पीटी एग्जाम यानी प्रारंभिक परीक्षा देना पड़ेगा। पीटी एग्जाम आप पास कीजिएगा तो इसके बाद होगा मेंस एग्जाम मुख्य परीक्षा। मेंस एग्जाम पास कीजिएगा तो इसके बाद होता है दोस्तों physical test. Physical test pass कर जाइएगा तो इसके बाद आपका आएगा merit list. Final merit list जो बनेगा दोस्तों मेंस एग्जाम मुख्य परीक्षा में मार्क्स के आधार पर। इसके बाद होता है मेडिकल। ये तो आपको यहाँ से मोटा मोटी समझ में आ गया कि ये चरण के बारे में। अब पीटी एग्जाम में कैसे क्या होता है, मेंस एग्जाम, फिजिकल, मेडिकल, इसके अलावा फॉर्म भरने के लिए हाइट कितना चाहिए, वेट, वजन का कंडीशन क्या कुछ है, कितना क्वेश्चन बनाने पर रिजल्ट होगा, तो सभी चीज़ों के बारे में अब चलिए आप डिटेल्स एक एक करके संपूर्ण जानकारी देखिए। दरोगा भर्ती संबंधित दोस्तों नोटिफिकेशन बीपीएसएससी यानी बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के वेबसाइट पर जारी किया जाता है और इसी आयोग के माध्यम से भर्ती प्रक्रिया, फिजिकल सब कुछ कंप्लीट करवाया जाता है। तभी आप फॉर्म फिलअप करने के बाद अभी आपको सबसे पहले पीटी एग्जाम का तैयारी करना है। सबसे मेन दोस्तों अभी आपके लिए यही रहने वाला है। जब आप प्रारंभिक परीक्षा पास कीजिएगा तब तो आगे का चरण में आप पहुंच पाइएगा। और दोस्तों आप सभी ये बताइए कि आप में से किसका किसका सपना है इस बार हर हाल में बिहार ऐसा हंड्रेड परसेंट रिजल्ट लेकर रहेंगे, किसका किसका ड्रीम जॉब है बिहार दरोगा, फटाफट कमेंट करके बताइए। अभी जो दोस्तों पीटी एग्जाम लिया जाए, ये जो परीक्षा होगी दोस्तों ऑफलाइन ओएमआर सीट पर बिहार के सभी अड़तीस जिला में इसका सेंटर बनाया जाएगा और ज़्यादा चांस है कि होम ही सेंटर आपका रहने वाला है। ओएमआर सीट पर आपको परीक्षा देना है। इस परीक्षा के लिए आपको दो घंटा का समय मिलने वाला है। इस परीक्षा में दोस्तों निगेटिव मार्किंग भी है। टोटल जो क्वेश्चन पूछा जाएगा सौ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन है दो मार्क्स का, यानी टोटल जो परीक्षा होने वाली है दो सौ अंकों की। अब पीटी एग्जाम पास करने के लिए बात करें तो पिछली बार देखिएगा दो हज़ार बीस वाले का जो एग्ज़ाम लिया गया था बाईस सौ तेरह का, जिसमें मेरा भी रिजल्ट हुआ था, तो बाईस सौ तेरह वाले में दोस्तों बहुत हार्ड क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें इकसठ कट ऑफ गया था। अभी नए चेयरमैन आए हैं तो पिछला जो एग्जाम है उसके कंपेयर में आसान क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इतना अधिक आपको इसमें कम पर रिजल्ट नहीं होने वाला है, क्वेश्चन आसान रहेगा तो कटअप है, तो यानी आपको लगभग सत्तर पचहत्तर लगभग क्वेश्चन सही करना पड़ेगा। तो अभी दोस्तों पीटी एग्जाम में टोटल जो सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ पर सिलेबस में देखिएगा तो समान ज्ञान समसामयिक मुद्दे ये दिया हुआ है। टोटल सौ अंकों की परीक्षा होगी, दो घंटे का समय मिलेगा, प्रारंभिक परीक्षा दो सौ अंकों की होगी। इसमें आपको मिनिमम तीस प्रतिशत मार्क्स लाना है। ये मिनिमम का कंडीशन, लेकिन तीस प्रतिशत पर आपका सिलेक्शन होगा नहीं। लगभग आपको सत्तर प्रतिशत मार्क्स लाना पड़ेगा। अगर आप फीमेल है तो लगभग आपको पचपन से साठ प्रतिशत मार्क्स लाना पड़ेगा। ये तो हो गया। कटअप के बारे में हम आपको एक वीडियो और डिटेल्स में देंगे। जितने पिछला एग्जाम है, पिछले पाँच छः साल में जो भी एग्जाम हुए सभी का आप लोगों को एक डिटेल्स डिस्कशन के साथ सब कुछ बताएंगे। इस बार आपको कितना क्या टारगेट रखना है। अभी देखिएगा दोस्तों, पीटी एग्जाम में वैकेंसी का 20 गुना, जो भी वैकेंसी है पीटी में 20 गुना रिजल्ट दिया जाता है। इसके बाद होगा मेंस एग्जाम, तो पीटी आप पास कर जाइएगा तो इसके बाद आपको देना है मेंस एग्जाम। अब मेंस एग्जाम इसमें अलग से फॉर्म नहीं भरवाया जाता है बीपीएससी अन्य परीक्षाओं की तरह। इसमें डायरेक्ट आपका यहाँ पर पीटी एग्जाम आएगा। इसके बाद लगभग ढाई महीने के बाद मेंस एग्जाम होता है। मेंस एग्जाम में वैकेंसी का छः गुना रिजल्ट दिया जाता है। अब यहाँ पर द्वितीय चरण शुरू होता है। पीटी का तो pattern आप देख लिए कि टोटल सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, जीके करेंट अफेयर syllabus में दिया हुआ है, लेकिन इसमें दोस्तों हिंदी इंग्लिश का भी पूछा जाता है। इस बार अभी देखिएगा 16 जुलाई वाला जो पीटी एग्जाम है इसमें हिंदी इंग्लिश भी पूछा गया है और मैथ तो पिछले दो तीन साल से ही पूछा जा रहा है। मैथ रीजनिंग भी पीटी में पूछा जाता है। तो यानी दोस्तों यहाँ पर लगभग 20 क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश मिलाकर बात करें तो सात आठ क्वेश्चन हो गया, चार से पाँच इंग्लिश, दो तीन, दो से तीन, चार से पाँच यहाँ पर हिंदी पूछा जाएगा, दो से तीन इंग्लिश हो गया। इसके अलावा यहाँ पर मैथ और रीजनिंग मिला करके आठ से दस क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो बीस लगभग यहाँ पर वेटेज अठारह से बीस ये तीन चार सेक्शन का रहने वाला है। बाकी जो है जीके करेंट अफेयर्स पूछा जाएगा। तो पहले क्या होता था, 2021 में जो पीटी एग्जाम लिया गया था उसमें दोस्तों 30 से लेकर के 33 क्वेश्चन तक करेंट अफेयर्स से पूछा जाता था। अब क्या हुआ है कि यहाँ पर मैथ रीजनिंग इंग्लिश ये सब चीज़ें पूछा जाने लगा है, तो करेंट अफेयर्स का वेटेज कम हो गया। तो अब जो है करेंट अफेयर्स लगभग 20 क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपको दरोगा पीटी एग्जाम में रिजल्ट चाहिए तो सबसे अधिक आपको करेंट अफेयर्स पर ध्यान देना, ये 20 22 या 25 जो भी आए इसमें आपका गलत ना के बराबर हो। और मैथ के बिना दोस्तों आप चाहिएगा पीटी में, तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि यहाँ पर एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है रिजल्ट के लिए। तो आपको यहाँ पर मैथ रीजनिंग अगर सात क्वेश्चन आए या दस आए तो पूरा का पूरा सही होना चाहिए। अगर आपका एक दो गलत होगा तो फिर एक दो मार्क्स से आप छट जाइएगा। तो तैयारी को लेकर डिटेल्स वीडियो सब कुछ आप लोगों को इस चैनल पर मिलने वाला है।
अब बात करते हैं दोस्तों पीटी एग्जाम में वैकेंसी का 20 गुना रिजल्ट आएगा, पीटी पास कर जाएगा तो इसके बाद आपको मेंस एग्जाम देना है। मेंस एग्जाम के लिए लगभग ढाई महीने का समय आपको मिलेगा। मेंस एग्जाम में दोस्तों दो पेपर होता है। पहला पेपर जो होता है हिंदी का, और हिंदी जो है दोस्तों क्वालिफाई है, तो हिंदी को लेकर ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, बस आप व्याकरण थोड़ा बहुत पढ़ लीजिए, इसी से आप तीस प्रतिशत मार्क्स ला लीजिएगा। मेंस में दूसरा पेपर जो है दोस्तों जीएस का यानी समान अध्ययन का है, और यही दोस्तों आपका मेरिट वाला पेपर रहने वाला है। पीटी में आप चाहे अस्सी क्वेश्चन सही कीजिएगा, पचास इसका कोई मतलब नहीं रहने वाला है। मेरिट जो आपका बनेगा मेंस एग्जाम में जनरल स्टडीज समान अध्ययन का जो पेपर है इसी में मार्क्स के आधार पर। इसमें दोस्तों मैथ रीजनिंग का जो वेटेज है 25 क्वेश्चन मैथ रीजनिंग से पूछा जाता है, बाकी हो गया 15 से लेकर के 18 क्वेश्चन साइंस से पूछा जाता है। इसके अलावा करेंट अफेयर्स भी कभी-कभी 10 पूछ दिया जाता है, तो कभी 2-3 पूछा जाता है। तो ये देखिएगा तो रैंडमली सारा कुछ यहाँ पर होता है। और मेंस में आपको यहाँ पर हिंदी इंग्लिश वाला नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर हिंदी एक अलग ही से ही पेपर है। तो मेंस का ये pattern आप समझ लिए। और मेंस में अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो यहाँ भी आपको मैथ रीजनिंग में अगर 25 क्वेश्चन या 26 जो भी आए, इसमें आपका पूरा का पूरा सही होना चाहिए। अगर आप एक दो गलत बना लीजिएगा, मैथ ही रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप पूरा का पूरा स्कोर कर सकते हैं। अगर एक दो मार्क्स यहाँ पर आपका कम आया तो फिर आप रिजल्ट के लिए छट जाइएगा। तो बेहतर यही कि अभी से आप उस अनुसार तैयारी कीजिए कि जिससे आपका मैथ रीजनिंग में पूरा का पूरा पीटी में स्कोर हो जाए, मेंस में भी हो जाए। और हम आप लोगों के लिए दोस्तों देखिएगा तो अभी bihar SSC इंटर लेवल हो गया, जहां पर 80 क्वेश्चन मैथ रीजनिंग का वेटेज है। दरोगा में भी रिजल्ट चाहिए तो आप देखिएगा मैथ रीजनिंग के बिना होने वाला नहीं है। तो एक मैथ का दोस्तों फाउंडेशन कोर्स आपको Success Planet एप्लीकेशन पर दिख जाएगा, तो आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को मैथ रीजनिंग पूरे शुरू से लेकर के जितना भी टॉपिक है बिहार के एग्जाम में पूछा जाता है, सब कुछ अच्छे तरीके से आप लोगों को तैयारी करवा देंगे, जिससे आपका दरोगा बिहार एसएससी दोनों कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ से तो समझ में आ गया दोस्तों। मेंस एग्जाम में देखिएगा समान अध्ययन वाला जो पेपर है, यहाँ भी वही कंडीशन है। टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, परीक्षा ऑफलाइन होगी, 2 घंटे का समय मिलेगा, यानी 200 अंकों की परीक्षा है। और मेरिट के लिए दोस्तों, तो मेरिट के लिए अगर क्वेश्चन आसान आएगा तो आपको अच्छा खासा स्कोर करना पड़ेगा। तो यहाँ, यहाँ पर बात करें दोस्तों तो लगभग आपको टारगेट 80 प्लस का रखना चाहिए। अगर आप 75 प्लस बना लीजिएगा तो मेरिट में आपका नाम यहाँ से आ जाएगा। तो मेंस हो गया। मेंस से पहले, फाइनल मेरिट से पहले दोस्तों फिजिकल टेस्ट होता है। तो मेंस में क्या होता है कि वैकेंसी का 6 गुना अभ्यर्थियों का रिजल्ट दिया जाता है। तो मेंस आप पास कीजिएगा, इसके बाद होगा आपका फिजिकल टेस्ट। अब फिजिकल टेस्ट में देखिएगा तो दौड़ है, गोला फेंक है, लॉन्ग जंप है, हाई जंप है, ये चार चीज़ है। चार चीज़ आप पास कीजिएगा, इसके बाद आपका आ जाएगा फाइनल मेरिट। और फाइनल मेरिट जो आएगा मेंस एग्जाम में मार्क्स के आधार पर जीएस पेपर जो टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसी में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट तैयार किया जाएगा। एक और चीज़ दोस्तों, आप निगेटिव मार्किंग के बारे में देख लीजिए। टाइम के बारे में तो देख लीजिए, दो दो घंटा का पेपर है, हिंदी में भी 2 घंटा समय मिलेगा और जीएस पेपर में भी, पीटी में भी वही है। निगेटिव मार्किंग के बारे में देखिएगा तो प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.2 अंक काटा जाएगा। ये पीटी मेंस दोनों में निगेटिव मार्किंग है।
एक क्वेश्चन सही कीजिएगा तो आपको दो अंक मिलेगा, अगर एक क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो जीरो पॉइंट टू अंक निगेटिव मार्किंग काटा जाएगा। दरोगा एग्जाम में बहुत कम निगेटिव मार्किंग है, इसलिए आप सभी को मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना है, छोड़ना कोई भी क्वेश्चन को नहीं है। तो यहाँ से देखिएगा दोस्तों, तो मेंस एग्जाम में जो है वैकेंसी का छः गुना रिजल्ट दिया जाता है। इसके बाद होता है शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी फिजिकल टेस्ट। तो फिजिकल में आपको भाग लेना जरूरी है और फिजिकल आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। बिहार पुलिस की तरह इसमें मार्क्स वाला कंडीशन नहीं है। अब क्या कुछ फिजिकल का है, चलिए देखिए कंडीशन। अभी तक दोस्तों आप पीटी के बारे में देख लिए, मेंस के बारे में देख लिए, यानी दो चरण आप कंप्लीट कर लिए। अब आपका है तीसरा चरण। तीसरा चरण है फिजिकल टेस्ट। तो फिजिकल टेस्ट में देखिएगा दोस्तों दौड़ है। दौड़ के लिए यहाँ पर देखिएगा पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक मील यानी 1600 मीटर की दौड़ी आपको साढ़े छः मिनट में पास करना है। अगर आप साढ़े छः मिनट से एक सेकेंड भी अधिक लीजिएगा या फिर पॉइंट में भी, तो आपको फेल कर दिया जाएगा। तो फिजिकल के लिए भी आपको थोड़ा ध्यान देना है जब आप पीटी पास कर जाएगा उसी समय से, क्योंकि मेंस का रिजल्ट आने के बाद एक महीने के अंदर ही दोस्तों फिजिकल ले लिया जाता है। तो ये सोचिएगा कि मेंस का रिजल्ट आएगा फिर फिजिकल को बेहतर कर लेंगे, तो समय ही आपको पर्याप्त नहीं मिलने वाला है। महिलाओं के लिए बात करें तो एक किलोमीटर यानी एक हज़ार मीटर की दूरी आपको छः मिनट में पार करना है। पुरुष के लिए है सोलह सौ मीटर साढ़े छः मिनट, महिलाओं के लिए एक किलोमीटर यानी हज़ार मीटर छः मिनट में। ये तो हो गया दौड़। इसके बाद देखिए ऊंची कूद। तो ऊंची कूद में देखिएगा यानी हाई जंप। तो हाई जंप में दोस्तों आपको तीन मौका दिया जाएगा, यानी तीन बार में आप किसी तरह जो भी यहाँ पर हाइट है इसको कूदना है। तो पुरुषों के लिए देखिएगा तो चार फीट का कंडीशन है और इसके बाद महिलाओं के लिए तो तीन फीट का। इसमें दोस्तों टाइगर जंप ये सब चीज़ें कुछ भी अलाउ नहीं किया जाता है, बिल्कुल नॉर्मल जिस तरह से आप कूदते हैं उसी तरीके से बालू रहेगा, बालू पर आपको जंप करना पड़ेगा, गद्दा ये सब नहीं दिया जाता है। तो महिलाओं के लिए हो गया तीन फीट और पुरुषों के लिए हो गया चार फीट। अब ये कंप्लीट होने के बाद देखिएगा अब अगला है लंबी कूद यानी लॉन्ग जंप। तो लॉन्ग जंप इसमें लिया जाएगा, पुरुषों के लिए है बारह फीट। तो बारह फीट आपको मिनिमम यहाँ पर लॉन्ग जंप करना है और महिलाओं के लिए है नौ फीट। तो ये हो गया। इसके बाद चलिए गोला फेंक के बारे में देखिए। तो गोला फेंक में दोस्तों आप नहीं बराबर छटिएगा, पुरुषों के लिए है सभी कोटि की पुरुषों के लिए देखिएगा तो 16 पाउंड का गोला, 16 पाउंड यानी लगभग यहाँ पर सवा सात किलो होता है। तो 16 पाउंड का गोला आपको फेंकना जो है दोस्तों 16 फीट फेंकना है। और महिलाओं के लिए देखिएगा यहाँ पर तो 12 पाउंड का गोला 10 फीट फेंकना है। तो यहाँ पर आप गोला फेंक को आसानी से पूरा कर लीजिएगा और आपको यहाँ पर लॉन्ग जंप, गोला फेंक, हाई जंप में तीन मौका मिलने वाला है। तो ये तो क्लियर हो गया यहाँ से। सिर्फ लॉन्ग जंप, हाई जंप, गोला फेंक में तीन चांस मिलेगा, दौड़ में कोई चांस नहीं दिया जाता। यहाँ पर देखिएगा तो तीन, अधिकतम तीन मौका दिया जाएगा। तो ये चलिए अब क्लियर हो गया। और अन्य चीज़ों के बारे में देखिए अब दोस्तों आप फिजिकल पास कर लीजिएगा तो मेंस एग्जाम में आपका अच्छा मार्क्स रहेगा, तो मेंस एग्जाम में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट आएगा और फाइनली आप दरोगा बन जाइएगा। तो अब आप बताइए दोस्तों कि अभी आप जो भी प्रक्रिया देखें तो आप में से कौन-कौन इस बार हर हाल में रिजल्ट लेना चाहते हैं, आप में से किसका किसका ड्रीम जॉब बिहार दरोगा है, फटाफट कमेंट करके बताइए। अब दोस्तों कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में बात करते हैं कि फॉर्म भरने के लिए योग्यता चयन प्रक्रिया क्या कुछ है। तो देखिए दरोगा बनने के लिए अगर आप बनना चाहते हैं तो किसी भी विषय से आप ग्रेजुएट यानी स्नातक पास है, B A, B S C, B com, B tech level की कोई भी डिग्री है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं है, अगर आप दूसरे राज्य से हैं तो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं जनरल कैटेगरी से। जनरल कैटेगरी का जो भी सीट है उसके लिए आप एलिजिबल है। तो यहाँ पर देखिएगा स्नातक होना चाहिए। और कट ऑफ डेट की रही बात दोस्तों, तो देखिएगा नोटिफिकेशन जो रहता है उसमें डेट दिया हुआ रहता है। तभी आप जानना चाह रहे हो कि इस बार कितना से काउंट होगा, तो ग्रेजुएट वाला जो डेट मिलने वाला है दोस्तों ज़्यादा चांस है कि अगस्त 2023 यानी अगस्त महीने से। और इसके बाद एज की जहाँ तक बात है तो एज जो काउंट होगा जनवरी महीने से इसी साल से। तो नोटिफिकेशन आएगा तो फिर हम आप लोगों को डिटेल्स में सारा कुछ बता देंगे। इसके बाद देखिएगा दोस्तों एज के बारे में, तो एज के बारे में यहाँ से देखिए तो एज लिमिट इसमें अच्छा खासा है, बिहार पुलिस की तरह 25 वाला नहीं है, आप में से एज के कारण से कोई भी नहीं छटने वाले हैं। मिनिमम एज का कंडीशन हो गया पुरुषों के लिए 20 वर्ष, महिलाओं के लिए सभी के लिए यहाँ पर मिनिमम एज का जो कंडीशन है दोस्तों 20 साल है और ये अभी के अनुसार आपका होना चाहिए। ज़्यादा चांस है कि जनवरी महीने से काउंट किया जाएगा। अधिकतम की बात करें तो यहाँ पर एज लिमिट जो है 20 और 37 का एज लिमिट है। अगर आप जनरल कैटेगरी से है तो यहाँ पर एज जो होना चाहिए सैंतीस साल अधिकतम। इसके बाद अगर आप जनरल कैटेगरी में महिला है तो 40 साल, बीसी ईबीसी कैटेगरी में पुरुष महिला दोनों के लिए है 40 साल, एससी एसटी कैटेगरी में पुरुष महिला दोनों के लिए है बयालीस साल। इसके बाद अगर आप जॉब में है, सरकारी सेवा में है तो पाँच साल का छूट, ये सब चीज़ों के बारे में देख सकते हैं। एक्स सर्विसमैन के बारे में यहाँ से आप देख सकते हैं। अब चलिए हाइट के बारे में देखिए और अन्य चीज़ों के बारे में। हाइट की जहाँ तक बात करें दोस्तों तो अगर आप पुरुष है तो अगर आप बीसी जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से है तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए। अगर आप ईबीसी एससी एसटी से है तो अगर आप पुरुष है तो 160 सेंटीमीटर हाइट चाहिए। और सभी कैटेगरी में दोस्तों महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट का कंडीशन है। और यहाँ पर हो सकता है कि बीसी बीसी और एससी एसटी में महिलाओं के हाइट में कुछ छूट हो जाए जब फॉर्म आए, तो अभी तक तो नहीं हुआ है, बिहार पुलिस में भी नहीं किया गया है। इसके बाद सीना की बात करें दोस्तों तो ये सिर्फ पुरुषों के लिए होता है, इक्यासी सेंटीमीटर से पचासी छियासी सेंटीमीटर यानी पाँच सेंटीमीटर मिनिमम फूलना चाहिए। इसके बाद दोस्तों वजन का भी कंडीशन, ये वजन का जो कंडीशन है सिर्फ महिलाओं के लिए है। आपका जो मिनिमम वजन होना चाहिए जब आप फिजिकल देने जाइएगा तो अड़तालीस के जी, अड़तालीस के जी आपका मिनिमम वजन होना चाहिए। और ये इससे अधिक है यानी पचास, पचपन, साठ कुछ भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, बस आपका अड़तालीस के जी मिनिमम वेट होना चाहिए। सिर्फ महिलाओं के लिए, पुरुष के लिए कोई कंडीशन नहीं है।
यहाँ से अभी दोस्तों आप योग्यता के बारे में देख लिए, चयन प्रक्रिया के बारे में भी देख लिए, हाइट के बारे में भी देख लिए, एज के बारे में भी देख लिए। अब बात करते हैं दोस्तों मेडिकल को लेकर। तो देखिए दरोगा का जो मेडिकल होता है फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद, तो फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद होता है, तो ये नहीं है कि मेडिकल में आप छट जाइएगा। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है तभी इसमें नॉर्मल ही मेडिकल होता है जिला अस्पताल में। तो मेडिकल को लेकर तो आपको सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, बस आप अच्छे से तैयारी कीजिए और इसके बाद सिलेक्शन लीजिए। और दोस्तों बात करें यहाँ पर प्रमोशन की, तो प्रमोशन के लिए अभी सबसे पहले आप सभी का जो सिलेक्शन होगा एसआई सब इंस्पेक्टर पोस्ट पे। एसआई से देखिएगा नीचे वाला जो पोस्ट होता है दोस्तों एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, इससे नीचे का पोस्ट होता है हेड कांस्टेबल, इससे नीचे का होता है कांस्टेबल। तो पुलिस विभाग में सबसे जो पहला पोस्ट है कांस्टेबल, और आप देखिएगा तो कांस्टेबल से चार लेवल ऊपर के पोस्ट पर आपका सिलेक्शन हो रहा है। इसलिए आप सभी मोटिवेट होकर अच्छे से तैयारी कीजिए। कांस्टेबल का promotion head constable, head constable से फिर एएसआई, एएसआई से फिर एसआई, इतना प्रोसेस देखिएगा और आप डायरेक्ट एसआई पोस्ट पर आपका सिलेक्शन हो रहा है। तो अभी जब आप एसआई बनिएगा दोस्तों यानी सब इंस्पेक्टर, तो एसआई का प्रमोशन होता है इंस्पेक्टर पोस्ट पर, इंस्पेक्टर से फिर आपका प्रमोशन जो होगा डीएसपी, जिसको डीवाईएसपी कहा जाता है। इस तरह से ये प्रमोशन की प्रक्रिया है, तो आप देख सकते हैं सारा कुछ। तो यहाँ से दोस्तों आपको सभी चीज़ों के बारे में समझ में अच्छे से आ गया और आपके काम का ये चैनल है, हम आप लोगों को तैयारी भी करवाते हैं, हर एक जानकारी देते हैं। पिछली बार बाईस सौ तेरह में दोस्तों मेरा भी रिजल्ट हुआ है, हम आप लोगों को सभी चीज़ों के बारे में संपूर्ण जानकारी, तैयारी से लेकर कौन-कौन सा बुक पढ़ना है। तो अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए।